लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकून को प्रेस करें या लंदू, हॉस्पिटल के सामने खड़ों क्यों फूफू कर रहा है? पीबी बीमार है, अंदर है क्या हो आप अपी को? वही ओरतो उलई बीमारी ओरतों बीमारी खर्चा इतना अपुष्ट इस सिगरेट कितना की है? तस रुपें गी तस रुपें गी और जेब में किती पड़ी? एक और है मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है क्या बख रहा है यह दिख दिख मौत लिखी इस पे मौत और यह Sanity Pat पे जिंदगी हसमत दो सिगरेट के पैसे से भावी को ऐसी खतरनाग बिमारी जो महावरी के वक गंदा कपड़ा इस्तमाल करने से हो सकती है उससे बचा सकता है और सिगरेट ना पीने से अपने आपको भी खतरनाग बिमारी से बचा सकता है यानि कि मौत के पैसे से दो जिंदगी खरीच सकता है तू एक अपनी और एक अपनी बीवी की सोच अभास हीरोगिरी ये पीने में नहीं है ये देने में लिए हानिका रख है लिए हानिका रख है ये रात इतनी हसीन है फिर भी मेरे पास आने वाली प्रेम कहानियों में दुख है, खोना है, जो दाई है इतना पकारी के नीन दाजाएगी हलो हलो, हलो, हाँ बरे दूख मैं पास में हूँ, आदे घंटे में पहुँच जाऊंगा अच्छा, कोई तकलीफ तो नहीं हुई अरे नहीं, क्या तकलीफ, चिंच फोकली तक कस्टमर था तो मुझ पे किसी को डाउट नहीं हुआ तो मुझ पे किसी को डाउट नहीं हुआ, जल्दी आजा हाँ, तुम टेंशन मतलो कि दूसरे पैसे वाले बने, इसलिए हम रिस्क लेते हैं, सारा काम हम ही तो करते हैं तेंशन कायगा दोस्त, जो होगा देखा जाएगा अच्छा सुन पांच तेही फॉंड करना अच्छा विना है, मेरी बात सुन मेरे घर पांचने से पहले समान को बार्डर करवा देया समझा ना? हाँ, समझ गया, हो जाएगा तू जल्दी आजा हाँ, बैस अभी आया चल रखता हूं आजीगे झाल धबगा तृस्ट एंजीट जाड़ कर रखता हुआ हुआ जाँ हुआ हुआ कि ऑमखे तरफ़ एकिए एक एकिए हुआ जाँ जाँ हुआ तर्व के गिए मौग प्याँ कर दो कर दो कर दो कर दो पाल झाल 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 आप लोग पता है कि मेरा डिवोस हो चुका है लेकिन वो इतना सिंपल और स्ट्रेट फॉरवड नहीं है क्योंकि उसमें बहुत सारा पैसा इंवॉल्वड है मेरी एक्सवाइफ चाहती है कि मैं अपनी आधी जायद उसके नाम करूं एक तरह से ये चीप ब्लैकमेलिंग है ओ, ओके सर पर आपको हमसे क्या चाहिए उसने मुझे चीट किया रादिका सर की एक्सवाइफ का अफेर चल रहा था पर इस बात को प्रूफ करने के लिए हमारे पास कोई प्रूफ नहीं फिर वो मुझे ब्लैकमेल नहीं कर पाएगी आइम सॉरी सर पर हम ये काम नहीं कर सकते देखो रादिका विजय ने मुझे पहले ही नुमारी पॉलिसी के बारे में सब कुछ बता दिया था और मैं उन सबसे अग्री करता हूँ लेकिन इस काम की तुम्हें बहुत बड़ी कीमत दूँगा मैं 25 लाख की ओफर रख रहा हूँ मैं सॉरी सर पर किसी की प्राइवसी की कीमत इससे कहीं ज्यादा है और हमारी साइबर सेक्योरिटी फर्म से कहीं बहतर इस बात को कोई नहीं समझ सकता देखिए 2017 से प्राइवसी फंडोमेंटल राइट बन गया है बाई लॉग राधिका इस बारे में हम बात में डिस्कुस करेंगे हम अरेस्ट हो सकते हैं इस देश में यहां पर कितने मंत्री जन और बिरोक्रेट के फोन हैक होते हैं उन्होंने क्या किया है और तो और सरकारी लोगों का भी फोन हैक होता है और किसी को कोई फरक नहीं पड़ता सर इस बारे में हम लोग डिस्कुस करेंगे और आपको जैसा हो का बता देंगे ठीक है विजय तो क्योंना कल दुबारा हम शाम को मिलें कल कल अब ओके सर कल बताते हैं आपको चीक है थांकियू यह साइबर सेक्यूरिटी आज कल बहुत चलन में है ना सर धीरे धीरे लोगों को इसकी एहमेद पता चल रही है सर इसलिए आज कल हर को ही है है रहा गहरा साइबर सेक्यूरिटी के नाम पर ओफिस खोल कर बैठा है हलो पापा है लो रादिका सॉरी मैं मीटिंग में थीज़िया आपका फोन नहीं उठा पाई मैं तुम्हें लेनी के लिए आ जाओं क्या थोड़ा सा काम बाकी है पर पर कोई नहीं मैं घर आके कर लोंगी ठीक है पापा आजाईए ठीक है मैं निकल रहा हूं जी पापा बाए अगली बार एसे cheap case लेकर मेरे पास मताना जैसे हमने पहले कभी ऐसा काम किया ही नहीं किया है कई बार किया है और यही सब करके यहां तक पहुची हूं तुम्हें पता है ना सबसे पहले किसे है किया था अपने पापा को और उसके बाद कॉलेज के उस धोके बाद लड़के प्रस्ट्रेशन में इसा बूल गया, बूल जाओ, तुम भी भूल जाओ, विजय, बग बाउंटी खेलने से सारी प्रॉब्म्स सॉल्व हो जाएगी, मैं उसमें विनर हूँ, तुम्हारा पास्कोड क्या है, क्यों चाहिए, बताओ ना, ये मेरा परसनल फोन है, ओ, क्या है, क्या है, वन, टू, टू, ट्री, फोर, तुमने ही सेट किया होगा ना, क्यों, उसको प्राइवसी नहीं चाहिए, देखो विजय, हमारे काम में ही ये प्रॉब्लम है, दूसरों के जिंदेगी में दखल देनी की टेंडेंसी ही है हमारे काम की, इसलिए हमी ये सब इ इसा नहीं किया, ऐसे गुर के रही हो, सिर्फ एक बढ़ किया था, वह भी शादी के पहले ये देखने के लिए कि उसका कोई अफैर तो नहीं है, देखो विजय, हमें ये सब छोड़ना होगा, हमनी ये फिर्म उनके लिए शुरू किया था, जिनकी प्राइवसी कॉम्प्र हमनी करेंगे, हां मैं निकल रहे हूं, पापा लेने आया है, ठीक है, कल सुभा में और सेक्यॉरिटी औरिट का प्रेजेंटेशन दे दूंगी, बाई, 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 बस करो, बस करो, बाकी काम डिनर के बाद, मैं बहुत ज़रूरी काम कर रहे हूं, कल प्रेजेंटेशन कर देना है, ये पोटेंशल कस्टमर है, बहुत अच्छी सेक्योरिटी वल्रेबिलिटी है हमारे पास, बेटी तुमसे ये स्टार्ट अप का स्ट्रेस् मैनेज हो रहे है क्या, ये सब सोचने के बाद ही तो नौकरी से रिजाइन किया था और ये कंपनी शुरू की थी, बद तो बहुत अच्छी बात है, बस एक बार तु करोडपती बन गई ना, तो मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, जैसे अभी तो आप खुशी नहीं हो, अरे, तु आखिर कहना क्या चाती है, कल आपने बोला संगीत संगीत सम्मेलन में जा रहा हूँ, कहां गए थे आप, हां, तो तुने मेरी मोनेटरिंग शुरू कर दी है, इतनी टेंशन क्यू ले रहे हैं, चक्कर चल रहा है, कोशिश तो कर रहा हूँ, पर से नहीं हो पा रही, बै एक तो मैं डाइवोर्सी हूँ, ऊपर से एक शादी लाइक बेटी का बाप, दो दो प्रॉबलम है, अब मु मैं अब कोई देखती हैं, हां, पापा, संगीत सम्मेलन में बोलके, उन खुला छुवा खिलना, बंद कीजी अब, सम्मेलन में मैं बोर हो जाता हूं, हां अगर कहीं, डीजे पार्टी चल रही है तो मुझे बताना, औहू, हम, हमacie मैं उस जगे पर हूँ जहां पर एयरपोर्ट की टेक्सी चलाने वाले संतोष की हत्या हुई थी पुलिस का कहना है कि हत्या नेशनल हाइवे के पास सुबज साड़े तीन से चार बजे के बीच में हुई पुलिस संगदिद्धों की तलाश में जूटी हुई है इस केस से जोड़े हुए एस्पी निते शर्मा ने मीडिया को कहा कि उनोंने एक स्पेशल टीम मनाई है अजीत हो चले का लिया तुम चलो में आता हूँ अरे तेरह फोन कहां पर है कब से तुझे कॉल कर रहा हूं अरे अंदर कहीं होगा कभी तो अपने पास रखा कर फोन ही नहीं उठाता आ जाना आता हूं तु अंदर चाले हुँ अजीत भाई यह देखिए मैडम यह नया प्राड़क्त है यह बहुत अच्छा है देखिए इंग्रेजिन देखिए इसके हां इसके नेकल साफ्ट हो जाएगी ब्राइट भी हो जाएगी प्रावनी मैंने करता हूं ठीक है विजो क्या रहे है हां ठीक है बाद में कॉल करता हूं अभी रखता हूं कौन है कोई मार्केट की है क्या हां बस समाज लो अजीद है क्या हां अंदर है अच्छा कर दो कान का गया रानी है ना माल मिला कर अच्छान माल टाइम पहुं जाना चाहिए अच्छान सफट पुझ जाना चाहिए। इस ताम माल टाम पहुं जाना चाहिए। झाल झाल कि अहाँ निकल रहे हूँ अभी तक तुम निकली नहीं तुम फोन रखो बस निकल रहे हुए रहे दे वाहदा किया था हम रोग दस बजय तक भीज देंगे हुआ हुआ बेटा जरा बाहराना कार्तिक तुम्हारा वेट कर रहाया कॉं कार्तिक अरे, आपने राजु अंकल का बेटा, जो डॉक्टर है, दरसल उसको तुमसे कुछ काम है, आजा न, मिल ले उससे, पापा मैं अल्रडी लेट हो चुकी हूँ, अरे, बस हाय बोल देना उसे, अगर वो तुझे अच्छा लगा, तो बाद में डेट पे उसके साथ चली जाना, क्या मतलब है इसका, मैं इतनी उतावली हो रही हूँ, कि अब आप मेरे लेट ढूंडेंगे, दरसल वो ऐसा, नहीं, अच्छा लड़का है, इसलिए मैंने, ठीक है, मैं आती हूँ, आप चलिए, पक्का आएगी न, हाँ, आ रही हूँ, गार्थिक, ये गार्थिक कौन है, इक्साटली, वो पापा की अभी-भी सर्जरी होई है न, इसलिए, हाँ, बेटी, कार्थिक, हाँ, कार्थिक, जानती हूँ है, पर हम दोनों तो पहली बार मिले हैं, पर मुझे तुम्हारे बारे में सब पता है, कार्थिक राजशेखर, तुमने पढ़ाई की है सेंट जॉ पिछले हफते ही मुन्णार गए थे, अपनी अकेले की फोटो डाल कर ये साबित करना चाहते हो, कि तुम ट्रावल फ्रीक हो, और इसलिए ये चीप शो आफ कर रहे थे, कुटा बीमार हो गया, तो वो भी सोचल मीडिया पर डाल दिया, ताकि लोगों की सिंपिथी गेन कर स सारी फिल्माक्रिस की फोटो पर हमेशा कमेंट करते हो, उनकी अटेंशन के लिए मरे जा रहे हो, राधिका, ये साइबर सिक्यॉरिटी कंपनी का में काम हैकिंग होता है, ना, इक्जाक्ली ऐसा नहीं है, हम सिक्यॉरिटी के लूपोल्स चेक करते हैं और उसी हिसाब से हम स अटिकल पड़ा था, आम तोर पर लोग अपना जो पासवर्ड रखे हैं, सुनने में थोड़ा कॉमेडी लगेगा, लेकिन बहुत से लोग अपना पासवर्ड उनका खुद का नाम रखते हैं, नहीं तो वन टू टू तरी फोर कुछ लोग तो पासवर्ड लिग देते हैं, कितने स्टूपिड हैं ये, अच्छा, राधी का मैं के सोच रहा था, अगर लोग इतने पासवर्ड नहीं रखें तो तुम्हारी लिए हैकिं करना मुश्किल हो जाएगा, जैसे की? जैसे मेरा एक पैठ है, मैं उसका नाम रखूँगा, या फिर मैं अपनी गाड़ी का नम कुछ, याद नहीं याद नहिए कुछ, मैं तुम्हें प्रेंड रिएक्वेश्ध के साथ तुम्हारी पिच्छ है और अच्छा, उस डोग के साध तुम्हारी पिछा है म乾 रेलभरा मरेरे, हमारी पास भेग था पॉमिररेनियनी पापा, दुढ्दू नाम था उसका, अप माचो, माचो. हाँ स्वीट. माचो 2015 है ना तुम्हारा पासवर्ड? हैकिंग, ना? नहीं, इसे कहते हैं सोशल इंजिनिरिंग. किसी को मैनुपुलेट करके उससे कॉन्फिदेंशल इंफोमेशन निकालना. जब तक यह ट्रिक चलते रहेंगे, हमारी कंपनी रिलेवेंट रहेंगी. बेटी, तुम्हे कुछ काम था ना, तुम जा सकती हो. जाओं क्या? ठीक है, हम बाद में मिलेंगे. फ्रिज के लिए टेक्नीशन को बुलाया है, उसे ज़रा एड्रिस बता दे. हाँ, ओके पापा, ओके, बाई. तुम्हे कुछ बुरा तो नहीं लेगा? विजय, वो श्लाइड दो मिनिट में शेयर रहेंगे, वोरी देर और और प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, कर रहे हूँ. विजय, सेंट कर दिया, चेक करो. हाँ, हेलो, इस नंबर से कॉल आया था मुझे. हाँ, मैडम, सर्वी संटर से बोड़ रहा हूँ. हमारा अबंदा घूम रहा है, पर आपका घर मिल नहीं रहा हूँ. बहुत देर से वो ढूंड रहा है आपको. सौरी, मैं थोड़ा बिसी थी. आप मुझे उसका नंबर दे दीजे. अब तो निकल गया होगा मैडम, उसने काफी दिर वेट किया आपका. आप नंबर ले लीजे मैडम, 97-456-3-7152. मैडम, हो सेके तो आप ही कॉल कर दीजे. ओके, थांक्यू, मैं कॉल करती हूँ. हेलो? हाँ, हेलो. भाया, आप निकले तो नहीं? है? आप सर्विस के लिए आने वाले थे, वहां से बोल रही हूँ. हाँ, मही हूँ. बोलीू ना? आप वहां से निकल गए हैं क्या या अभी आ सकते हैं? तुम जहां भी बुलाओगी, मैं आ जाओंगा मैडम. ये सर्विस स नमबर नहीं है? रात रानी को कैसी सर्विस चाहिए? मैं सब कर दूंगा. इडियाट. रात रानी नमबर आठ. ये बिशू, इसरा. हाँ, आया भाई, एक मिनट. अब ये फासिया जाल में. हाँ, इनने भी एक दे दो. नहीं, डेहने दो. सर, सुना कि नए C.I. सर ने चार्ज लिया है. हाँ, तो? तो क्या वो मेरे केस के बारे में कुछ बता सकते हैं? देखिए, एक मिसीन केस है. हाँ. जैसे ही कुछ पता चलता है, आपको बता दिया जाएगा. अब तो 12-13 साल हो गया. हाँ? देखिए, आपको पसंद करता हो, इसलिए बता रहा हूं. हर महिने यहां आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरा जवाब वही होगा जो पिछले महिने था. लेकिन सर, अगर मैं C.I. सर से मिल पाता तो… सर, वो फैक्टरी के फुटिच मिल गया है, बैकप इसमे है. ठीक है, मैं चेक करता हूं. सर, तो आज कोई बात नहीं मिल सकते हैं. कोई बात नहीं, अगले हफ्टे मिल लूँगा हूं. अगले हफ्टे मिल लूँगा हाई राधिका, हाव यू? गुट, सर, हाव यू? अंदर आके बैठे हैं. नहीं आज नहीं फिर कभी. मुझे बस एक मदद चाहिए. क्या बात है, सर? वैसे क्याना थोड़ा ताइम लगेगा. है क्या है, सिस्टेम में से लॉग और CCTV फुटेज इसमें हैं. क्या है. क्या है, सर, मैं बस आपको दो दिन में बता दूंगा हाँ, ठीक है, कोई बात नहीं, बालंसर कोट में जाते हैं क्या? नहीं, रिटायमेंट सेलिब्रेट कर रहे है बालंसर का आखरी पॉब्लिक प्रोसेकुटर केस मैंने हैंडल किया था, याद है ना? हाँ, बताया था, बताया था, कहना मैंने याद किया था, मैं छोड़ देते हैं, नहीं कोई बात नहीं, एक तो, इतनी सारी है क्या? यह तो कुछ भी नहीं, रात रानी, हाँ, यह यह ठू कोलर पर चेक करना है, रातीका बालन, अवाज एक दम नवकीन थी है, हाँ, अब इसको फेस्बुक पर ढुमते हैं, हाँ, रातीका बालन, यह रही, यह कहां की है? यह तो कोचीस है, फिर तो यह ही है, यह तो कुछ इसना है, आँ, यह तो कुछ और व्लींच, यह व्हाल की लग रही है इसको पटाएगा क्या पटाएगी क्या हम कॉल कर उसको सेट करने में पसीना निकल जाए या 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 अटाया नहीं क्या शाय सो रही होगी लगता तो नहीं है जल्दी सोने वाली नहीं दिखती है हम सही का तो उसको वाफस कॉल कर ऐसी उसको सोने थोड़ी देंगे कॉल कर बेटी रादिका तेरा फून बजरा है देखना कौन है अनो नंबर है बापा अरे फोन तो उठा हो सकता है कुछ खास हो हालो शात्रानी सो रही है क्या अब उनकी नेंद उड़ा के खुद सो रही है कमी ना कौन था कोई मवाली था बापा नंबर ब्लॉक कर दो उसका कि लगनी राद है ब्लॉक कर दिया होगा कहानी यहीं खताम एक काम करता हूं आप उन इस नंबर को भी बदल देता है तेरे नंबर बहुत ब्लॉक होते ना कितने नंबर चाहिए तेरे को बता है एक नंबर है यह चल फिर दो बारा कॉल कर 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 अभी सर हमें और भी डीटेल्स मिल जाएंगी अश्रफ बैट जाब अश्रफ इस केस को हैंडल कर रहा है अश्रफ यह रादिका जानता हूं सर आपने बताया था रादिका के पास कुछ इंफिर्मेशन है कैन यू या शौ सर ने जो मुझे सीसी टीवी फुटेज दिया उसकी डीटेल्स मैंने एक्जामिन की और मुझे उसमें कुछ अजीब लगा इस फुटेज के साथ छेड़ छाड़ की गई है मैं कुछ समझा नहीं आप तो जानते ही होंगे यह सीसी टीवी फुटेज स्टोर होते हैं आठ मिनिट के शॉर्ट कर उसी की उल्टी चलने वाली क्लिपिंग से रिप्लेस कर दिया है ताकि टाइमिंग में डिफ्रेंस दिखाई ना दे और इसलिए असली और बदली हुई क्लिपिंग में सिमिलारिटीज दिखाने के लिए इस ही क्लिप को रिवर्स करके प्लेस कर दिया है इसलिए हमें ऐस कि पाइप से निकलने वाला पानी उल्टा पाइप में जा रहा है इसका मतलब समझाएंगी अहां तो हो सकता है कि कुछ छुपाया जा रहा हो और इसी समय के बीच वहां कुछ हुआ हो सीसी टीवी फुटेज को जान बूच कर किसी ने बदला है क्योंकि सेम टाइम पर बाकी सीसी टीवी फुटेज में भी यही फॉरजरी की गई है मतलब किसी ने उसी वक्त सर्वर रूम को अक्सेस किया था छुपानी के लिए बहुत महनत की एक काम करो उस वक्त जो भी बाहर से फैक्टरी में आया था उसकी कम्प्लीट लिस्ट निकालो सर्, मुझे लगता है कोई अंदर का ही आदमी है बाहर से कोई आया ही नहीं होगा फैक्टरी, उसका सर्वर रूम कहां पर है ये सब वो अच्छे से जानता है ये प्रोफेशनल हैकर का काम नहीं अरादिका तुम ये कैसी कह सकती हो मैं भी फैक्टरी के किसी आदमी ने उसकी हेल्प की होगी उसे आकसेज दिलाने के लिए सर्वो कोई प्रोफेशनल नहीं है अगर किसी प्रोफेशनल हैकर ने इसस्टेम अकसेज किया होता तो उसके डिजिटल फुट्प्रिंट का पता लगाना लगभग ना मौम्किन होता पर यहां पर डेटा अप्लोड करने के लिए उसने cloud server का use किया है जैसे नौ सीखिये pirated movies को local server पर करते हैं बिलकुल वैसे ही एक professional ऐसा काम बिलकुल नहीं करेगा फिर इस cloud server को access करने वाला उसका IP address उसे भी उसने mask नहीं किया सभी internal IP address है यह professional का काम तो बिलकुल भी नहीं है सर अगर आप यह कहकर कि इंसाइडर जॉब है और तीन चार लोगों को statement के लिए बुलाएंगे तो हो सकता है कि वो panic हो जाए क्यूंकि वो professional तो बिलकुल भी नहीं है तो आपको इस तरह उसे पकड़ना आसान हो जाएगा क्या तुम पोलिस में काम करोगी मतलब यह तुम्हारा दिमाग अगर क्रिमिनल बन जाए तो हम कभी पकड़नी पाएंगे पापा कहते हैं कि मुझे दुनिया में किसी पर विश्वास नहीं है और सब को शकी नजर से देखती हूं शायद मेरा काम ही ऐसा है इसलिए लिकिन ऐसे वक्त में यही नजर काम आती है एनिवेज थैंक यू सो मुच रादिका वैसे अशरफ शायद तोड़ा सा और परेशान करेंगा अगे नो प्रॉब्लम सर मैं भी चलते हूं थैंक यू थैंक यू हलो राद्रानी रादिका इतनी देर काय को लगा इफ़न उठाने में हू इस दिस हाईला है इंग्लीश तेरी इंग्लीश भी मस्त है अगा रहे अपन तो पस ऐसे प्यार से बात करने के लिए फोन किया था ए कौन है तू तू परिशान करे जा रहा है फिर से कॉल के रहा फिर बताती हो कौन हूं है समझा क्या पॉन रख क्या बोल रहे लिए दिखाए क्या बोल लो यहां के दिखा मुझे भी देखना हो सको सच में क्या फिर तो आप उन तो डर गया हां तू डरेगा ना जब पुलीस घर आएगी तब तू डरेगा समझा इडियाट अरे रुक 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 राता नहीं देख फूल्स फिर से लगाता है यह नंबर भी ब्लॉक करते है चुडायल कहेंगी अभी दिखाता इसको बड़िया यह पुलीस को बुलाएगी एप क्या कर रहा है कुछ नहीं भाई कि वाल्तु के लफड़े नहीं चाहियां मेरेको नहीं भाई अपून तो पस कालीया आया है क्या नहीं अभी नहीं आधे घंटे में काम ख़तम करके आ जाएंगे लाचा वीदे दिखने में तो ओके है पर हमें प्रोड़क के अपडेट्स को जल्दी रोल आउट करना है इंप्लिमेंटेशन प्रोसेस में है डॉक्यमेंटेशन बस बाकी है मुझे यह बताओ यह ठीक देख रहा है ना ठीक ही देख रहा है अच्छे से देख लो इसमें क्या हुआ पॉर्ण कौन है यह पर रादिक आजाओ आ बालन सर आए आये प्लीज बैठ के अपकी तबित कैसी है अबी ठीक हूँ उस लड़के को पकेड लिया हमने, किल्ली भी जु नाम है उसका, चोरी चकारी के छोटे मोटे केसिस है उस पर, रिटिन कंप्लेंट लाई हूँ, आप एफ आयर फाइल कर देंगे, आप तो जानते ही हैं, रादिका को भी बता दें, ऐसे के से कॉम्प्लिकेशन्स, देखो र ट्रांस्मिशन आफ पॉंड के तहट, बेल के बिना उसे तीन महीने की सजा हो सकती है, मेरे लिए इतना काफी है, ये लोग सीजन क्रिमिनल्स है, उनके लिए ये बड़ी बात नहीं है, और हम उनकी तरह नहीं है, इसलिए जो भी कुछ करना है, उसके पहले अच्छी तरह स सोच लो, उन्हें यहां लाके हम अपनी तरीके से समझा देंगे, तुम्हें वो दुबारा ऐसे मेसेज़े वापिस नहीं भेज़ेंगे, अगर आज मैने जानी दिया, तो वो कल किसी और को मेसेज़े करेगा, ये साइबर लॉज आनने वाली मैं अगर कोट में नहीं अधी रात मुझे परिशान किया है, इस अग्ट वालेंस, आप इस बात को इतना लाइटली कैसे ले सकते हैं? As a friend, जो मुझे कहना था, वो मेने कह दिया, चोईज इस कम्प्लीटली यॉज, केस आगे बढ़ा के कोट में जाना है, तब भी तुम्हारे साथ हूं मैं, As a police officer, you have all my support. Okay. Sir, उने अंदर लेकर आँ हूं? नहीं, नहीं, उनको बोलो कि बाहर रुके, हम बात कर रहे हैं, पाँच मिनट दो, मैं भी बुलाता हूं. जी, sir. तो तुमने क्या सोचा? Sir, मुझे लगता है. सुनो, बेटा, चाल्स सर जो कह रहे हैं, उसे मान लेते हैं. पापा? देखो, इस तरह के केस में, कोर्ट की वाद विवाद में, लड़कियों को ट्राउमेटिक एक्सपिरियन्स से गुजरना पड़ता है. कोर्ट में ऐसे ऐसे सवाल होंगे, जो बरदाश्ट नहीं होंगे. और फिर ऐसे मवालियों को तुम जेल में भेज भी दोगी, तो भी इनकी मानसिक स्थिती में कोई सुधार नहीं होगा. ये तो मुझे भी पता है, पापा, पर मन की शांति के लिए मुझे ये करना है. चाल्स सर, जो आपको सही लगता है, वो कीजिए. कैनाएं? हम, हम, उनको अंदर भेजो, ये अंदर आरे, हम, किली बिज्जू, नाम तो बढ़िया है, किसने रखा, मालूम नहीं सर, मालूम नहीं सर, सीधा खड़ा रहे, क्या काम करता है, वो भंगार का धंदा है सर, इस लड़की को तुने मेसेज भीजाता की नहीं, सर, पिछले अ हो गया था, पता नहीं कौन मेसेज कर रहा है, कितने नंबर से तरे बास, सर, चोरी हुआ फोन, डबल सिम वाला है, दो नंबर है, सर, एक नंबर दुकान के वास्ते था, अश्रफ, सर, एक तम अच्छे से तयार हो के आये हैं, बहुत हुश्यार बंदे हैं, सर, दूसरे को सर, यह लोग हमेशा साथ में रहते हैं, नाम क्या तरह? अजित नाम है, अंगार अजित, सब इसी नाम से पहचान दे, सर, तो वो तू है, इसको कैसे जानता है, अपने दुकान पे काम करता है, तू भी मेसेज के धंदे में हैं, सर, आपने पस तो वाटसप भी नहीं है, सा सर, जानभूच के कोई, मुझे कोई भासार है, सर, किसी और से यह मेसेज भीजवा के हमको भासाने की कोशिश कर रही होगी, सर, इन क्रिमिनल से बात करने का कोई फायदा नहीं, आप प्लीज इन पर F.I.R. फाइल कीजिए, आमको क्रिमिनल बोलने वाली यह कौन होती है, निकाल रहा है? यह जात के दिखार रहा है? यह मंने बोलाना, इसने कुछ नहें किया? तु घूड क्या रहा है बे, ही कसे खड़ा रहे? जो ड़र लग़ रहा है गया? तु जया तर पंच्चरों के बेच्चा आड़ियों। मेडम, यह पंच्चरों ठीकर देगा, बुलाओगी क्या, इसको अच्छे स्याता है, आजाएं क्या, कितना हुआ, एक सदस्थ, अजीद, चडिया अगई। मेडम, एक नजर देख तो ले, देख ना, एक नजर देख तो सही, अच्चे से पानी जे न, आरे बरे रहने चाहिए। देख कहा जा रहे हो, देख, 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 देख अर्यो, रात रानी, केस करेगी क्या, हाँ, चल, चल, माई चल, जा जाके कर दे, हाँ, कितना हुआ, 345 मैम, हाँ, सर, मैडम का बिलिंग अभी बाकी है, अगर मैडम को पसंदे तो, मैडम भी ले सकती है, मैने पे कर दिया, हाँ, मैडम, हाँ, हालो, पापा, हाँ, मैं आ गया हूँ, हाँ, बस दो मिनित में आती हूँ, ओके, मैं ओफिस के बाहर खड़ा हूँ, हाँ, ओके, पापा, अरे, अरे, आपको न है, हाँ, आपको कुछ गलत फैमी हो गई है, यह मेरी कार है, क्या आप भॉले बन रहे हो, आप ही ने तो बुलाय था मुझे, मैंने बुलाय था, मैंने तो किसी को नहीं बुलाया, आप गलत गाड़ी में बैठ गयी हैं, बाहर निकली है, ऐसे मत बनो जिसे कुछ जानते ही नहीं, देखो, तुमने बुलाया, इसलिए मैं आई हूँ, देखो, मुझे बहस नहीं करनी है, बाहर जाओ, ऐसा क्या कर रहे हो, सर, अरे, तुम तो पीछे ही पड़ गई, बाहर निकलो, मुझे बाहर के बात करने का, मैं कहरा हूँ, गाड़ी से उत लोग जमा हो रहे हैं, गारी से नीचे उतरो, ड़ियोड segurança जल्दी से निकलते हैं आटी को बहुत जल्दी लगता है अ अबुए बाहर को ईचानता है, मैं तो बालं सर को भी जानता हूँ, और अंटी को भी जानते हूँ, और अंडी को भी जानता हूँ пыт ने सौरत को न ही ज यह लोग आओ नहीं यहां देखो अपनी गली में चल के आ रहा है देखो आजाओ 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 क्या चल रहा है यहां पे पैसे तो कुछ भी करेंगे क्या अच्छे से निकाला है क्या हो यहां अगाल यहां इंट लुटी कर रही है क्या मेडम निकलती है कि नहीं कि लगोंगी तो लोगों टुमलागे विश्या पापा कार स्टार्टी अच्छी पैसा भी नहीं दिया तो सर के बहुत सारे फोटो और वीडियोज हैं हमारे पास तेरे मन की शांति के लिए आप उन मैसेज करता है यह जोन अगली बर केस करने जाओगी ना तब सर की हरको तो गभी अच्छे से केस कर देना है तो बालन सर आपको तो याद होगा मैंने पिछली बर क्या बोला था राथ किली बार के तरह नहीं अब इसके पाथ कंभी मिलेंगे हैं हैं है चलो निगलो जाने दो जाने दो ंसनो सिल्हक शलीनिकल ही यह से चलो ने सान दो beginnen रहं हो तरब कर से क्या जाओ अगाँ दखका रहे दखका किल शांट थो जाओ तया ना कुछ समय जो जो जाओ ना कि अगाँजिए जरुटेंगी लागाँ प्रॉप्ट कर दो खुटेंगी दखका दुटें ज्ली कर्काओ जान दें अड़िश्ट नी और जब रहंगे हैं ज् अब मैं सोने जा रहा हूं वेटी, सुनो ना, जब तू बात कर रही थी, तो मैंने सुना था, आज के बाद हम उन्हें प्रवोक नहीं करेंगे, पापा आप सच में यह चाहते हैं, पर आप उन लोगों को जानते कैसे हैं, इस अजीद को चाकु गोपने के जुर्म में अरिस्ट किया गया था, मैं उसके खिलाफ लड़ रहा था, सारे सुबूत उसके खिलाफ थे, और उसे तीन साल की सजा हो गई थी, लेकिन उसको पॉलिटिकल सपोर्ट होनी की वज़े से, वो वक्त से पहले ही जेल से बाहर आ गय उससे जरा समल के रहना, तो आप क्या चाहते हैं, हम इन क्रिमिनल से डर कर चुपचा बेढ़ जाएं, हाँ, बेटी, अब तेरे बापा बुजर्ग हो गया है, तेरी जिन्दगी के साथ रिस्क लेना मेरे बस की बात नहीं, पापा, अब तु मुझे कायर समझे या निकम्म समझे, बेटी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर मैं किसी भी हाल में अपनी इकलोती बेटी की जिन्दगी खत्रे में नहीं डल सकता, बेटी मुझे तेरा ही सहारा है, अन्होनी का मुझे डर लगता है, झाल थाहा है, आफ तु मुझे तेरा है, अन्होनी का मुझे का नहीं प्लिदानơi का मुझे लगी हारा है, बेटी मुझे वा रने वा कर दो समझे बष्रफ्रां का वा रुम्म A-A-A-A-A-A-A-A A-A-A-A-A चलो तुम्हें घर छोड़ देता हूँ मुझे तुम्हारी मदद चाहिए क्या बात है मुझे उन लोगों का फोन है किसका फोन मावालियों का तुम्हें हो क्या है छोड़ो ये सब उनका फोन है करके हमें क्या मिलने वाला है उनकी जिन्दे की बरबाद करनी है अवांट टो किल देर प्राइवसी कुछ दिन बहले तुम्हें कहा थी कि लोगों की प्राइवसी इंपोर्टन्ट है क्या तुमने अडियाना कुक का नाम सुना है वो दुनिया की बेस्ट फीमिल हैकर्स में से एक है पहले वो एक मॉडल थी एक दिन ऐसे ही ब्राउज करते वक शी फाउंड हर न्यूड पिक्चर्स मॉफट फ़न्स उससे में आके उसने वेबसाइट को हैक किया और कंटेंट को डिलीट करके वेबसाइट बंद कर दी अब वो ऐसे ही विक्टम्स की मदद करती है मेरे पास कोई रास्ता नहीं है प्लीज समझो विजय अब मैं क्या कहूँ? मुझे बस हां सुनना है मैं ऐसा कोई ट्रैक नहीं छोड़ूँगी जिसे हम पकड़े जाएं तुम जानते हो तुम उनके फोन कैसे एक्सिस करोगी? वाट्स यर प्लाइम जिसकी प्राइवेसी ब्रीच हुई हो हम उसे कैसे प्रोटेक्ट करते हैं? हमें उनकी तरह सोचना होगा सही कहा हमें बिलकुल वैसा ही करना है हम उनकी तरह सोचेंगे और हम वही करेंगे जो वो करते हैं कौन है रहे यह पता निए कौन से फिल्म भेजी है? कौन है? यह तो बाहर का नमबर लगता है यार तो उने अपने थरक मिटाने के लिए किसी साइट पा नमबर दिया होगा? और क्या? वैसे एक दम कड़क है यह बात है? उजरा मुझे भेज जानेमन तो जानेमन के गाल लाल होगे जल्दी भेज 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 जल्दी भेज भेज तुम दोनों के नमबर वे बेजा है मिला क्या देख तो आज रात को साढ़ी अट की शारजा फ्लाइट से कोल गेट अपना आत्मी लेगे आरेल है उसको लेने जाना तेक है अपुन जाएगा उसको लाने के लिए आज रात को साढ़ी अट की शारजा फ्लाइट से कोल गेट अपना आत्मी लेगे आरेल है उसको लेने जाना हलो सर आपको एक बहुत ही इंपोर्टन इंफोर्मेशन दीनी है हाँ बोलो ना सर आज रात साड़े आट पजे की शार्जा फ्लाइट से कोई ड्रग्स या कुछ ऐसा ही सामान लेकर आने वाला है अच्छा कौन है सोस सोरी सर मैं वो सब तो नहीं बता सकती पर मैं आपको फ्ल अपको ही सुटैंगरे वाला ही सोरी से雁 Präsident स gover कोई गो फ्लाइट थाहाँ कि दो सरह 25 6 कोई याच फ्लाइट स्काफफर ही थोड़ी हो नहीं देक बोफ्सू आस ही जाए एग ज Самने अपको अबरा just औ कुछ नहीं? मिनिट में चेक करती हो जल्दी करो, प्लीज अहा ट्रग्स नहीं है तो फिर क्या हो सकता है? गोल्ड होगा लिकिन बेस्ट में? अहाँ प्लीज प्लीज अहाँ प्लीज अहाँ शार्जा इंटर्नेशनल एर्पर हाँ सर मैंने वाट्सेप पर फोटो भेजी है किसी ने ऐसी शुट पहनी है या कोई आदमी इसके जैसा है तो उसे चेकीजिए हाँ ठीक ठीक मैं देखता हूँ सुनियो सर हो सकता है वो गोल्ड हो ड्रक्स की जगा लट्मी चेक जगा जगा सर्थ कुछ पंगा हो गए वहां पर निकल वहां से तीके तीके निकलता है अपलू जगा आलो सर् रादिका तुम बिल्कुल सही थी वी गॉत है थेंक यू यू यस अगली बार जब आप सिग्रेट या बीडी पीने की सोचें तो खुद से पूछें ये सिग्रेट या बीडी पीने का क्या परिणाम होगा तंबाकू आज ही छोड़ें सहायता के लिए 1-8-0-1-1-2-3-5-6 पर कॉल करें या मिस्ट कॉल दे 0-1-1-2-2-9-1-7-1 पर मैंने कब सोचा था मेरी जिंदगी यूँ पदल जाएगे सब कुछ इतना अच्छा था एक अच्छा पती, दो प्यारे बच्चे लेकिन तंबाको ने सब कुछ पदल दिया अब इस फैलते हुए कैंसर को मेरे चहरे से काटना पड़ेगा कुछ भी पहली जैसे नहीं होगा Koleenviron chemin क्ड़ी काइंजर का खत्रा होता है स्मोकिंग से मौत हो सकती है L gaan Pan Amapi मदिरा का सेवन करना सेहत के लिए हानिका रखै अच्छा किसी का फोन है करके तुम्हें क्या पता चलता है सब कुछ उसके फोन की कंप्लीट डीटेश उसको किसने कॉल किया उसकी कॉल हिस्ट्री कॉन्टाक्स, SMS, WhatsApp, Facebook, Instagram जैसी सब ही आपस की उसकी विसिटिंग वेबसाइट, उसके गालरी की कंप्लीट फोटोस, वो कहां है उसकी लोकेशन्स यहां बैठे बैठे मैं उसका कैमरा भी चला सकती हूँ अगर उसने अपना सिम बदल भी दिया ना तब भी मैं उसके फोन को एक्सेस कर सकती हूँ सेक्शन 43 एंड 66, हैकिंग एंड डेटा थेफ्ट, तीन साल की सजा और पांच लाग का जुर्माना पापा, ये क्रिमिनल्स जब हमारी प्राइवसी को ब्रीज करेंगे ना, तब कोई नहीं आए हमें प्रोटेक्ट नहीं करेगा बेटी, अगर कोई गलत करता है, तो तू भी गलत करेगी वो बहुत बड़े स्मगलिंग राकट का हिस्सा है, हम इतने बड़े क्राइम को सामने ला सकते हैं तो फिर इसके बारे में तू चार्ल्स को बताती क्यों नहीं? अभी वो समय नहीं आया है पापा, वो बहुत बड़े राकट के एक छोटे से प्यादे हैं, जस्ट कैरियर्ज, वो एइपोर्ट से उसे कलेक्ट करके कहीं और जाकर दूसरे कैरियर को देते हैं, अल्टिमेटली उन्हें भी पता नहीं होता कि वो कहां जा रहे हैं, केस को स इंटेंशन लेनी की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं होगा, उनका फोन है है, उन्हें ये कभी पता नहीं चलेगा, मान लीजी उन्हें पता चल भी गया, तो वो हम तक नहीं पहुच पाएंगे। इंटेंशन और परपस हमेशा अच्छा होना चाहिए, ना कि गुस्ता या फिर प्रतिशोध बढ़ अरे नहीं सर् यहां से तो कोई नहीं बतायेगा, यहां सब के सब अपने ही छोकरे हैं अगे, एस सुछ हची है, इस还 to अरे यार ये जोर्ज सर बहुत गर्म हो रहे थे उस ठक को लगता है सब हमने किया है ऐसा नहीं है रहे उसकी तो संकेगी ना उसके लाखो रुपे डूब गये है उसके वास्ते बीच रोड पे किसी को टपका डाला फिर भी उसको विश्वास नहीं किया है चुप रहे नहीं करेगा देरे को भी वोल रहा हूं वह जो शंतोोषन अपनी इकड की बजें से मरा उसे सब अकेले ही खाना था जिस वज़े से वथिमार ने उस वज़े से मेरे पूसे साथम मर सकते हैं सम्झे तुम लोग सम्झे कि नहीं अहीं मेरी यह बात याद रखना संतोष था ना अपनी अकड की वज़े से मरा उसे सब अकेले ही खाना था जिस वज़े से वो मरा ना उस वज़े से मेरे साथ साथ सम मर सकते हैं समझे तुम लोग समझे की नहीं मेरी ये बात याद रखना हुँआ है से सुनो हमारी ओवल्क समस वाली सर्विस अबही अग्टिव है है मेरी लिए लिए एक सैट करो ना किसलिए थोड़ी देर के लिए उन्हें डिस्ट्राइक्ट करना है देखो इसको आम तौर पर मार्केटिंग केम्पेणिंग के लिए यूज करते हैं पर हम तो आम नहीं है मैं भी किस से भैस कर रहा हूं एक बार में कितने भेज सकते हैं लग बग 2 लाख लोगों को किन लोगों को सिटी एज जेंडर इनके साब से जो भी लोग डेटाबेस में यह डेटाबेस लीगल नहीं है सवाल ही नहीं उठता परफेक्ट सरा चेक तो करो मेल 17 255 कोची कितने हुए यह हैं एक लाख नभी हजार लोग भेज दो हैं पर इसमें टाइप क्या करना है इधर दो हैं दो इसके पास है बाब आदम के दमाने का इसको सच में खरीदना है क्या है ए तू चुपकर ना इतने दिन बात तो जाके यह ब्लुटूद लेने को तयार हुआ है अब लेने दे लगा रहा है तू कितना कंजूस है भे पिछली बार मेरे पैसे को अभी तक हाथ नहीं लगाया है अब उन लोगों का तो खतम भी हो गया है यह अच्छा लग रहा है एक नमबर आइट आप में यह ओडर करते हैं हाँ ठीक है तो मैं आदर कर दीता हूं मैं ओडर कर रहा हूं नहां यह य कौन लेकर आया हूं अरे खुश हो जा जोनिवन खुश हो जा ले ओडर कर दिया है अब तो खुश नहीं जोज बुश बुश बंजा बस अरे अभी कौन कॉल कर रहा है कौन बहुक रहा है आओ क्या दिखाओ तेरे को अभी कि खाले भी इस हुआ से कौन सतार है फता नी कोई लड़की है क्या पूछ रहा है बोला था कि कोई मैं पैले इस बोला था इसने जरूर किसी गंदे साइट पर अपना नंबर दिया होगा ऐसे कौल तो आएंगे ना अरे अप उन किसी को नंबर ने दिया रहे जब तेरा मूड बना होगा तब थोड़ी न सोचा होगा मैं फोन चार्जिंग पिलगा आ रहा हूँ कि मेरे को भी डालना है कि अपरे अपूर अभी तो लगाया था अरे गर्मी मत दिखा सिर्फ दस मिनट की बात है अभी ती रात को कौन कॉल करेगा आपको तेरी माने अगर कॉल किया तो अप उनकी मां का ख्या लखने के लिए है अप उनका बाप तेरी बीबी की तरह नहीं जो पता नहीं किसके साथ भाग गई अभी जो आप उनकी मां को बीच में यह अभी बसका रहे हो इसके बुरा काई को लग रह रहे वह तो खुश है मंबई में किसी साथ मस्ट जी रही है तेरे को क्या तकलीफ है बोला क्या तकलीफ है बोल एक पर फिर से बोल मेरी बीबी के बारे करता है इसके इतनी हिम्मत आपर लोग यहां पर क्यों आया पता है ना कलेग माल आने वाला है इधर और इस बार सही जगापर पर पहुंचा यह हमारी जिम्मेदारी है पागल की दरा शगणा करें आपर मारने तक यही करना है क्या इधरे लोग हालो सर्व हारा दिका बोलो ना एक इन्फोमेशन दे नहीं थी हुआ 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 पुल्ट प्रॉट करें थी हुआ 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 है उठाइए मत मेरा नंबर है हांُ ये नया नमबर क्यों लिया किसी काम से लिया था, देख रही थी चल रहा है की नहीं ऐसा कौन सा काम हेलो, हाई, पॉल रहा है हेलो उसको फोनीच नहीं लग रहा है शायद काम में लगाओगा, प्रियो के फोन केरेगा एए बिजो, उसको WhatsApp एक मेसेज भेज, उसको पुछ समान कहा भेजने का है? बाई समान डड़ी है, कहा भेजने का है? बढ़ लेकर राना, कमपनी के पीछे, और ख्यांद रहे, तब यहां के पुलिस है विजे, तुम जो कॉलेज में मोनो एक्ट और मिमिकरी करते थे, अभी भी खड़ते हो, बोलो चलो फिर, आओ यह सेफ तो है ना? आँ सेफ है पका? आँ ठीके तुलाने पर अभी किसका गॉल ले? नमस्कार अलो, अजय जी बोल रहे है, आँ बोलो मैं अमिता बच्चन बात कर रहा हूँ आँ बोलिये सर अरे भाईया हमने सबको बोला है आपको भी बताते है के स्मगलिंग करना एक कानून जूर्म है जी जी नहीं करूंगा सर, बिल्कुल नहीं करूंगा अरे बया स्वास्त रहना है तो घर में रहे है शेह, बच्चन साब का फोन था, उन्हें पता चल गया अमिता बच्चन का? हाँ, मैंने कहा था ना कि किसी को भी बताना चले शेह, मुझे इसमें पढ़ना ही नहीं चाहे था अच्छा, तुम लोगे काम करें इसे वापिस लेजाओ, लेजाओ लेजाओ, लेजाओ नहीं चाहिए मुझे, लेजाओ इसे बखेट पफॉर्मास मैं दिली पुमार भी कर सता है अई, अभी नहीं जरूरत पढ़ने पर मिधुन दाजा की दिली? ज़रूरत पढ़ेगी तो बताते हो हलो हाँ बोल हाँ भाई अपुन पहुंच गया है शुरू नहीं किया है भाई दूसरे नमर से कॉल आ रहा है अपुन एक मिनिट में कॉल करता है हलो अबे फोन रख थरकी तुम मिल अपुन को फिल तुझे दिखाया क्या चीज है अपुन तो मैं तो सामने आके बोलना दुनिया में से इतने धरकी लोग है क्या भाई तुबे आदी रात को परिशान करते है इनको तो मैं ये नमबर मुझे सेफ करना है नहीं मैं सेफ करूँगी रात रानी क्या कहा रात रानी कैसा लगा रात रानी अब होगी उसकी रात काली देव मतलब का लफ़ना तुम लोगों के बेवुकूफी के वज़े से मेरा कितना नुकसान हुआ बता है तुमे नहीं सर वो पोच मत समझा मुझे सर एक बार और मैं जो बोल रहा हूँ धयान से सुन जोर सर आप मेरी पूरी बात तो सुन लीजे क्या बात बताना चाहते हो तुम उन लोगों को बोलो ज्यादा नजर में आए यह संतोश के केस में पुलिस पागलों की तरह पीछे बढ़ी है छुप जाओ समझे अजीत मांग रहा हूँ दू किया उसे मत दो कह रहा हूँ मैं ऐसे मवालियों के मुह नहीं लगता पुलिस ने अगर पकड़ लिया तो छुडाने के लिए मुझे कॉल नहीं करना तुम लोगों की बेवकूफी का हरजाना मैं कब तक भरूंगा मेरे पास ना इतना पैसा है ना इतना टाइम है माल कब आने वाला है ये तुम लोगों के अलवा और किसी को बता नहीं था मुझे किसी पर भी विश्वास नहीं है बता देना ऐसा बोले मैंने अजीत जाने दे उसे कालिया इसको चुपका रहना ही पड़ेगा ने तो ये हमको संतुष के केस में फसा डालेगा अजीत ऐसी बात नहीं है उसने गुसे में ये सब कुछ बोला और कुछ नहीं ज्यादा मत सूच अजीत अजीत इस अंतोश मेरे खिलाब जाएगा अब उसकी अपने को जरूरत नहीं है उसके खाते को हमेशा के लिए बन कर दू आई बात समझ में ये भीजो इस रेकॉर्डिंग को उस शाने को वाटसब कर दे हम पर उंगली उठाने से पहले कम से कम वो दो बार सोचेगा अजीत, मामला बिगड जाएगा अब जाने भी दे यार क्यों आख से खेल रहा है ये भीजो हाँ उस दिनों जोल्री के पास अपने को कैश देने वाले का फोटो है न है न वो भी बेज़ दे है बिजू Radhika तुम इन कन्फेशन्स की सीरिसनेस समझ रही हो ना इस हरकत के लिए तुम्हें एरेस कर सकता हूँ पता है न तुम्हें सर अगर आप इन एविडेंस के साथ उन क्रिमिनल्स को लंबे समय तक के लिए अंदर डाल सकते हैं तो ठीक है मैं खुद को सरेंडर करने के लिए तयार हूँ सर आप तो जानते ही हैं उस टैक्सी ड्राइवर संतोष की हत्या कांड के लिए पुलीस कप से सुराग धून रही थी पैलेस जूल्री का ओनर जॉर्ज उसने सुपारी दे कर उसका खून करवाया है तुम समझो राधिका मैं क्या कह रहा हूँ को जिन गुनागारों ने मेरी प्राइवेसी को तहस नहस कर दिया उनको माफ कर दूँ इतना बड़ा दिल नहीं है वो अब आगे से कभी किसी लड़की के साथ ऐसा ना करें इसके लिए मैं किसी भी हद तक जा सकती हूँ राध सर उसने जितनी भी रड़कियों को मैसेज बेजा है वीडियो बेजा है जो भी हो लाप्टॉप को सरेंडर कर दो और तुम बहार रुको मैं देख के बताता हूँ क्या करना है ओके हम आता हूँ हाँ ठीक है अजेत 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 तुझे पता भी है हम लोगों के खलाफ यह सब कौन कर रहा है यह सब वही कर रही है अजेत तुछ चुप क्यों है हमें इधर से निकलना पड़ेगा अवरत कुछ भी कर सकती है वो एक कीडा है कीडा वो हमें बरबाद कर सकती है फिर तो इस कीडे को खतम किये बिना हमें कहीं नहीं जाना चाहिए अवरत कर सकती है हलो बेटा हलो पापा आप कहां तक पहुंचे मैं लिंक रोड पर हूँ बस पंदरा मिनट में आ जाओंगा अगर तुम्हें नीद आ रही है तो तुम दर्वाजा बंद करके सोजाओ मैं चाबी लेकर आया हूँ चिंता मत करना मैं आ जाओंगा करना मैं टो तुम्हें यह Ooh हुआ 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 हु कि अपने हैं अपने हैं अपने हैं लगार उगार कर दो और ष्रड़ ये हैं आपने हौँ कि अपने हैं प्रॉब्स में आपने हैं इस अवाइनबने टेक और श्याइन आफ नवाइन आफ कि अवाइन आफ नवाइन आफ जल्दी सारी इंफरमेशन भेज दो अशरफ जी सर्टी लिमिट में सभी आटो स्टैंड पर डारेक्ट जाओ हमारे पास टाइम नहीं है जिस पर भी शक हो डारेक्ट पूछताच करो हमने उनके सभी ठिकानों को देख लिया है सर उनकी भंगार की दुकान भी दुपहर से बंद है आखरी बार कालिया के आटो में किसी ने उनने जाते हुए देखा था ये बालंसर के स्पोट पे कौन गया है मनुझ वहां पहुंच गया है सर उस जगह पर कोई घर नहीं है रोड के दोनों तरफ बस जाडिया है हमारी वहां पर जाच पड़ताल चल रही है सर हम ओके बालंसर हाँ बालंसर आये ना कुछ बता चला अप सिटी में सभी जगें पेट्रोलिंग चल रही है सर हम उन्हें जल्दी पकट लेंगे सर सर कुछ कहना है बोलो सर राधिका का मोबाइल जहां पर सुच्छ आफ हुआ था वो लोकेशन और सर ने बताया स्वाट आसपास है हलो बेटा हलो पापा कहां तर पहुझे मैं लिंक रोड पर हूँ बस पंदरा मिनिट में आ जाओंगा काता हुख्षी कर्षा जल्ले के आते हैं जल्द नियुक नोय आ चल्ड़ोध युँख्फ गर्वड़़्त त्रीमों जल्द एक नदे रहा हुझे इनरी जल्रूधेश्टव कर्ड़ोध शेल्दाख क्रेश्टरम यह जल्द थीक लोग ते उनकार बसकर हो स्वाश जल्ड सब्सक्राइब के लोकेशन सेम टावर से मिल रही है सर उन्होंने अपना फोन वहीं छोड़ दिया है शायद आटो में ये लोग ज्यादा दूर नहीं जा सकते हैं जी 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 जिले के बाहर निकलना इंपॉसिबल है अशरफ पेट्रोलिंग यूनिट के साथ कंटिन्यूस मिले उसे तुरंत वेरिफाइ करो उन लोगों के फोटो सभी वाट्साइब में भेज दिया ना जी सर रादिका का लैप्टॉप यहां है उसे डीटेल में चेक करो शायद हमें उसमें को इंफोमेशन मिल जाए मैंने विजय को भी यहां बुलाया है विजय दरसल विजय रा चार संग्दिक दिवेक्तियों के फोटोस वाट्साइब पर भेजे हैं इन चारों को साथ मैं कालिया नाम के आटो ड्राइवर के साथ आटो में देखा गया है वहिकल नंबर KL40R4977 एक पर फिर से दौराता हूं KL40R4977 किसी भी संदेह जनक गाड़ी को जो इस जिले की हो उस सांस ले रही क्या देख रहा था? कहीं मुझ से सांस देनी की जरुवतना पड़ जाए अगर देनी पड़े तो देना कहां पहुचे? पता नहीं कहां है कहां है झाल झाल है अजीत क्या हुआ बाप बेटी दोनों को मार देना चाहिए था तू शांत रह यार इसको यही मार दू तो तू उसको इतनी आसान मौत देगा क्या जीत है याद है मैंने क्या बोला था मैं उसे देख लूगा बस मुथ्धु को आने दे पूलिस हर जगे पे है जल्द से जल्द जितना सोना अपने पास है उसे लेके जैसा हमने तै किया था हम पांचो पांच अलग अलग जगे पे चले जाएंगे आगे का काम जौर्ज देख लेगा हमारे पास सिर्फ यही रास्ता है सैमी इधर रहा दर्वाजा पन्म कर काता है झाल झाल जो गयाँ इस फोन में मैंने सिर्फ तेरा नया नमबर डालके रखा है ये नमबर सिर्फ हम लोगों को ही मालूम है याद रहे अगर कोई भी इस नमबर पर कॉल करें तो फोन उठाना नहीं और समभल कर रहना नहीं इससे किसी को कॉल करना है ठीक है कि फोन तेरे पास है ला नहीं तो अब उनके पास नहीं है मैं लगाता हूं फोन गाड़ी के इंदर है अंकल उसका कुछ पता चला यही है वह विजय वह बताया था वो राधिका का लैपटॉप हमारे पास है उसे चेक करना होगा चली मैं बस अभी है अंकल हां अब तुम लोग निकलो जितनी जल्दी हो सामान बाहर निकाल लेना हाइवे पर बहुत पुलीस है जरा समहल के रहना लाखों का सोना है जरूरत होगी तो टुकडों में बेश देना एक बार तुम लोग ठेकाने पर पहुँच गया तो अजीत को बताना और अजीत इसका इसके टुकडे कल सुबह इसका बाप रोते रोते अपने हाथों से जमा करेगा अब तो खुश है ना पुलीस अभी इस लड़की को ढूंडने में लगी होगी यही वक्त है हमें निकल जाना चाहिए जाओ अब तुम लोग ठीक है चलो रह ज़ो तो गाड़ी में जा हाँ ठीक है ओके हाँ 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 मैं कर रहा हूं रहने दीजे सर थोड़ा पी लीजे प्लीज सर हिम्मत रखिये रादी का बहुत ब्रेव है इतने बंदोबस के बाद भी वो लोग ये शेहर छोड़के नहीं जा सकते हैं सा बस थोड़ा सावर टाइम लगेगा ट्रस्ट मी सर आप घर जाए यहां बैठकर सिर्फ स्ट्रेस होगा अगर यहीं बैठा रहा हूं तो कुछ तकलीफ है नहीं सर में अपडेट करता हूं प्लीज घर जाए प्लीज मैं छोड़ू सर मुझे उन लोगों का एकसेस मिल गया है क्या में और कोई इंफोर्मेशन मिल साथी है मैं चेक करके बताता हूं सर्थ क्या हुआ सर्थ वो मेरा फोन मैं कॉल करता हूं आधा गंटा पहले मुझे किसी की कॉल आई थी अन्नोन नंबर से मैं उसे कॉल करके देखता हूं सर एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट अश्रफ ये सर इस लास नंबर को ट्रेस करो लोकेशन टावर सब कुछ ओके सर डीटेल्स मेंक इट फास्ट कहीं ये उन्हीं लोगों का तो नंबर नहीं पता नहीं सर देखते हैं अगर मेरी बेटी को छोड़ने के बदले में कैश मांगेंगे तो मुझे नि लग का सब मुझे नि लगता सब मुथू हुआ हुआ है तुम्हारी बीवी बॉम्बे में नहीं है क्या जैसा तुम्हे लगता है तुम्हारी बीवी बॉम्बे में नहीं है यह तेरे को कैसे पता तुम्हारी बीवी तुमसे बहुत प्यार करती थी न अपना मुँ बंद रख तू तो फिर वो तुम्हें छोड़ कर क्यों चली गई वो तमिल नाडू में है क्या उड्धुमा पेट पुलाची से 30 किलो मीटर दूर उसका घर क्रिश्चिन चर्च के बाजू में है भरोसा नहीं हो रहा है न मुझे सोचा कि मरने से पहले तुम्हें ये बात बता दू उल्लू बना रही है है ना नहीं फिर तुम इतने सालों से उसे ढूंड रहे हो जाकि उसे पूछ लो क्यों भागी नहीं तो बीजू जैसे नामर्द बोलेंगे कि तुम उसे खुश नहीं रख पाए तुम्हारी पास जवाब नहीं होगा खोपड़ी तोड़ दू तेरी सौरा दिमार बाहर निकल जाएगा सर जब रादिका ने बालंसर को कॉल किया था तब ये नंबर भी उसी टावर के लोकेशन में था सर ये नंबर अब भी एक्टिव है रुक्यू गए तुम आसानी से तुझे नहीं मारूंगा तडपा के मारूंगा अगर मैं मर भी गई तो भी तुम बच नहीं पाओगे तुम लोग कहीं भी जाकर चुपलो पुलीस तुम्हें ढूंड ही लेगी इस जाल से तुम्हें निकालने का मैं एक लौता रास्ता हूँ मेरे लैप्टॉप से ही वो डियक्टिवेट हो सकता है मैं तेरा विश्वास करूँ नहीं तुम्हारी खोई बीवी इस वक्त कहा है और किधर है ये बात मैं अच्छे से जानती हूँ तुम्हें विश्वास करना होगा हाश्रफ पहुच गए ये सर तुम्हार्केट के साइड रोड के यहां पे खड़े हो और मैं मस्जिद के पास एक रोड पे खड़ा हूँ ये बस दो ही एक्जिट्स हैं दूसरी तरफ एक गटर है ये दोनों एक्जिट्स को ब्लॉक किया है अश्रफ तुम दूसरी तरफ धीरे धीरे मूव करो ये सर तुम लोग यही पर रुको सर कुछ भी हो जाए जीब से मत उतरना प्लीज ठीक है चलो चलो सर एक मैंड राजन राजन तुम राजन को सम्वालो गलताओ बाताओ आन वही कि घुह बाताओ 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 येयum बोड़ दोड़ दो बोड़ दो अना चल भाग अट लाग बहाग पँसकी चल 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 बोड़ बहाई क्वoplawk में है, जста क्षप में घाज जाज कीओे। प्लब और कि नयाए ट है झाह उग है उऐ भी तो ब éléments प्लब अब बन खने धो मोब हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है अब हम इंतजार करते हैं हुआ हाँ अब हम इंतजार करते हैं अभी हसले बाद में तेरी चीख सुनाई देगी भाबी से मिलो तो मेरा प्रणाम कहना जो पूछना है पूछ लो वर नमरने के बाद कुछ नहीं पता चलेगा मुथू तुन्हें गलत आदमी से पंगा ले लिया है तुझे क्या लगा तुझे एक बात बताता हूँ जो आज तक इन लोगों को भी नहीं बताया मैंने अपनी बच्चलन बीवी को अपने हाथों से मारा है तेरे मरने के बाद अब इसके बारे में कोई नहीं जानेगा तो तु तो बहुत बड़ी-बड़ी छोड़ रही थी सुनने में बहुत मज़ा आ रहा था लेकिन उससे ज्यादा मज़ा तेरे चेहरे के डर को देख कर आ रहा है चिलाती रहे मुझे भी देखना है तुझे बचाने को अनाता है अगर मुझे खोला तो जबान भार निकाल दूगा अब तक तो मर गई होगी है अब बता कीधर है वो मारने वाले के बारे में जानके कुछ नहीं मिलेगा मुझे मेरी बेटी दे दे मेरे पास जो कुछ भी है मेरा सब ले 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 बालन सर प्लीज तेरे सारी केसिस आज के बाद मैं ही लड़ूंगा मेरा विश्वास कर तुझे बचाने के लिए मैं किसी भी कोर्ट में चला जाओंगा मेरी इकलाथी बेटी है उसे बाफ कर दे मुँ बंद कर सर अगर अभी गए तो कुट्थे उसके टुकड़े खाने से पहले पहुंच जाओगे आज है अपान कर अपान आप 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 ना जाने हिएर आज है नहीं और जाने है डरी से है चली गए चली गए चली गए जाओ इस चली गए आप भूगी राथकाली। हेलो वीजे। हेलो अंकल। बेटा राधिका ने अपने फोन में एक नंबर राथ रानी के नाम से सेफ किया था। देखना जरा वो नंबर मिल रहा है क्या। इस नंबर का इस्तेमाल वो उसके एयर फोन को मॉनिटर करने के लिए करती थी। अपने लैब डॉप से। उसके बारे में कोई इन्फरमेशन मिलती है क्या सरा देख बेटा। ठीक है मैं चेक करके बताता हूं अंकल। एयर फोन। हाँ हाँ इसको सच में यह खरीदने का है क्या। ए तू चुप करना इतने दिन बात तो जाके यह ब्लुटूथ लेने को तयार हुआ है। अब लेने देने छोड़। हलो हलो फास्ट कुरियर है। हाँ मेरे फ्रेंड ने ब्लुटूथ यह फोन ओडर किया था। आज डुलेवर होगा ऐसा मेसेज आया था। पर वो घर पर नहीं है। तो उसने मुझे उफिस से कलेक्ट करने को कहा है। आँ ओके मैडम। आपको एक OTPI होगा। हाँ तो ओडर आइडी के साथ उसे भी शेर करें। हाँ, एक सेकेंड हाँ ओडर आइडी नोट कर लीजे। D5, GH, Y6 अरे यह क्या चीज है। कुछ नहीं है। मैंने अपने फ्रेंड को गिफ्ट करने के लिए लिया है। अरे कौन सा फ्रेंड। हैबिट्स अगर किसी की आदतों पर अच्छे से गौर किया जाए तो उसके राज का दर्वाजा खुल जाता है। वो इयरफोन ऐसे लेके घूमता है जैसे उसके शरीर का कोई हिस्सा हो। यही हमारा खुला दर्वाजा है। यह ब्लूटूथ हीयरफोन के साथ तुम क्या करने वाली हो। वो इस एयरफोन के साथ जहां भी जाएगा। वो जो भी इससे सुनेगा वो सब मुशे सुनाई देगा। अगर वो फोन यूज नहीं भी कर रहा हो। तब भी मैं उसे लाइफ मॉनिटर कर सकती हूँ। वो कैसे। रात रानी याद है। उसकी मदद से। भाई, एयरफोन, ओडर किया था न, एयरफोन, हो। कुछ है न, जॉज बूश बंजा। कुछ है। आज तो नसीब भी तेरा साथ दे रहा है। जो ट्रेन सवा तीन बजे आने वाली थी, वाज लेट है। पंदरा मिनट तुझे और जीवन देने के लिए, इंडियन रेलवे को तुझे धन्यवाद बोलना चाहिए। सर, इस नंबर का टावर लोकेशन मिल गया है। हमारी एक पेट्रोल यूनिट निकल चुके है, सर। हाँ विजय? सर, उस येरफोन की कुछ आवाजे मैं आपको फॉरवड कर रहा हूँ, आप एक बर सुन लिजेगा। ओके सुनता हूँ। उस येरफोन से कुछ ओडियोज मिले हैं सा। पाभी हसले बाद में तेरी चीक सुनाई दे गई। बाभी से मिलो तो मेरा प्रडाम कहना। जो पूछना है पूछ लो, वर नमरने के बाद कुछ नहीं पता चलेगा। वो जिन्दा है। अज तो नसीब ही तेरा साथ देरा है। जो ट्रेन सवा तीन बजे आने वाली थी, वो आज लेट है। सवा तीन बजे की कॉट सी एक्स्प्रेस है। इंडियान रेलवे को तुझे धन्यवाद बोलना चाहिए। पुलिस आ गए, पुलिस चल बाग। मुलिस चल टूझे मुझे मुल्ट भाल Èक पुलिस आजी बटा पिमुल despite ग्रेसी है, प्रेसी एकाफया थे थे वेला है। प्र बाउल ह Same A इतना लेट क्यों आए आप? वो सनकी लोग मेरी जान ले ले लेते तो? हस क्यों रहे हैं आप? आप हस क्यों रहे हैं? मुझे पता था तुझे कुछ नहीं होगा, राधिका. कैसे? कहते हैं भगवान शैतान को मरने नहीं देता. अरे, सुनो, भाबी के बारे में मैंने जूट क्या बोला, तुमने तो अपना छुपा हूँ आराज खुदी खोल दिया. अब हम एक दूसरे को इतने अच्छे से जान गए हैं, तो सोच रही थी, तुम्हारा राज मैं दिल में रखूं या सबको बता दो. कीड़ा. कौन है वे? दो-तिन दिन से परेशान कर रहा है. तुझे क्या चाहिए? अब अगर मुझे दोबारा कॉल किया ना? तुझे में? भाड में जा मवाली. फोन रख. क्या हुआ? एक अन्नोन नंबर से दो-तिन दिन से कोई कॉल और मेसेज भीज कर परेशान कर रहा है. नंबर ब्लॉग किया तो दूसरे नंबर से कॉल करता है. फेस्बुक पर भी मेसेज भीजता है. उसकी पुलीस में कंप्लेंट कर दो. कौन सिर्दर्थ पालेगा मैडम? गब्राओ मत मेरी अच्छी पहचान है. वो नंबर बेजो. बेजो. मिल गया. टेंशन मतलो सब ठीक हो जाएगा. थैंक यू. कि यू. झाल झाल